तो साथियों नमस्कार, आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वह जो दोस्तों टॉपिक है डब्ल्यूबीसी आखिर होता क्या है। तो आज इसी के विषय में यह जो वीडियो है ना पूरा इसी पर क्या है आश्रित है। तो दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट बात तो यह है कि अगर आपको इस वीडियो में कहीं भी दिक्कत लगेगा ना तो आप पट से कमेंट कीजिएगा। और हाँ दोस्तों, इसका ना पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, तो आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कीजिएगा और आप ऐसा कीजिएगा कि आप कॉपी में नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डब्ल्यूबीसी को ऐसा समझेंगे ताकि कभी भूलेंगे नहीं। तो दोस्तों आज हम जो आपको डब्ल्यूबीसी बताने जा रहे हैं उससे पहले आपको छोटी-छोटी बातों को ख्याल रखना बहुत ज़रूरी होता है, तभी आपको डब्ल्यूबीसी समझ में आएगा कि डब्ल्यूबीसी होता क्या है। अगर दोस्तों मैं आपको कह दूं कि डब्ल्यूबीसी जो है वो रक्त कोशिका का क्या है, आपको भाग है। तो दोस्तों रक्त कोशिका का क्या यह भाग है तो क्या आप समझ पाओगे? नहीं ना। तो चलिए अब हम आपको डिटेल से समझाते हैं कि यह रक्त कोशिका का भाग किस तरह से है। तो सबसे पहले हम इसको डब्ल्यूबीसी को साइड में करते हैं और आपके सामने जो अब लाते हैं, अब आपके सामने यह क्या दिख रहा है दोस्तों, यह रक्त लिखा हुआ दिख रहा होगा। दोस्तों अगर रक्त को बात करते हैं तो रक्त को हम बहुत ही नामों से पुकारते हैं, रुधिर कह सकते हैं, खून भी कहते हैं और इसके बाद लघु भी बोलते हैं। तो मतलब हमारे जो रक्त होते हैं उनको हम हर हर तरीक़ों से क्या करते हैं, कह सकते हैं। तो इसमें आपको ना घबरानी नहीं है। क्या यहाँ तक की बातें आपको समझ में आई कि नहीं आई? तो दोस्तों अब आगा आगे समझते हैं कि आगे अब हम क्या समझने वाले हैं। तो दोस्तों आगे जो रक्त होता है, एग्जाम्पल समझिए, रक्त जो होता है ना दोस्तों वे आपका क्या क्या से मिलकर बना होता है। चलिए अब हम आपको कम ही माद कम मतलब समय में समझाने का प्रयास करते हैं। तो दोस्तों रक्त ना दो चीज़ों से मिलकर बेसिकली बना होता है। पहला तो दोस्तों होता है प्लाज्मा और इसके बाद होता है दोस्तों रुधिराणु। ये दोनों मिलकर ना रक्त बना होता है। तो दोस्तों रक्त में जो प्लाज्मा की जो मात्रा होती है ना पचपन प्रतिशत से लेकर साठ प्रतिशत तक होती है। दोस्तों आपको एनसीईआरटी में साठ प्रतिशत मिलेगा। अगर साठ होगा तो समझ लीजिए समझ लीजिए कि रुधिराणु का जो संख्या और मात्रा होगी ना आपको चालीस होगी। अगर पचपन होगी तो समझिएगा कि पैंतालीस होगी। तो आपको अगर कहीं भी ऐसा आ जाए तो आपको टेंशन नहीं लेनी है। तो दोस्तों क्या इतनी छोटी सी बात आपको आई कि नहीं आई कि रक्त जो होता है वो दो चीज़ों से बेसिकली मिलकर बना होता है। एक तो दोस्तों प्लाज्मा और इसके बाद जो अगला आता है वह क्या, रुधिराणु। तो दोस्तों अब हम समझते हैं कि प्लाज्मा जो होता है वह क्या होता है और इसके बाद समझेंगे रुधिराणु। तो चलिए अब हम समझते हैं प्लाज्मा। तो प्लाज्मा जो हमारा रक्त में है कितना है, तो दोस्तों प्लाज्मा जो है पचपन से लेकर क्या है साठ। तो आपको एनसीईआरटी में साठ लिखा होता है तो एनसीईआरटी वाला जो होता है ना बिल्कुल राइट होता है, तो आपको घबरानी नहीं है। तो दोस्तों चलिए अब हम प्लाज्मा को समझते हैं।
तो प्लाज्मा को समझना बहुत ही आसान बात होती है कि प्लाज्मा जो होता है ना, रक्त का क्या है, महत्वपूर्ण भाग है। यह क्यों महत्वपूर्ण भाग है? क्योंकि दोस्तों आपने अभी भी देखा कि वह कितना है, 55 से 60 है, लेकिन रुधिराणु जो है दोस्तों कितना है, 40 से लेकर 45 है, मतलब इसका ही लगभग में है। तो क्या यह जो महत्वपूर्ण भाग है ना, यानी यह जो प्लाज्मा है क्या है, खून में क्या है, सबसे ज़्यादा है। तो दोस्तों अब प्लाज्मा जो होता है ना, वह आपको तरल भाग होता है। अब ये तरल भाग कहने का मतलब समझ रहे हैं, तरल भाग कहने का मतलब होता है, एग्जाम्पल समझिए, आप पानी समझ रहे हैं दोस्तों, आप पानी समझ रहे होंगे। पानी को अगर हम क्या करते हैं, अगर कहीं पे डाल दे तो क्या हुआ दोस्तों, मतलब छितरा जाता है। आसानी भाषा से समझा जाए तो अगर पानी को अगर बिक दिया जाए तो फैल जाता है, लेकिन दोस्तों वही अगर पत्थर को बिक दे तो क्या वो फैलेगा नहीं ना। या दोस्तों हम तेल को कहते हैं, तेल को, पानी को, ऐसे ऐसे बहुत सारे चीज़ होते हैं जो कि आपको बिगने पर क्या होते हैं, फैल जाते हैं। तो रक्त जो होता है ना, बोलो सॉरी, प्लाज्मा जो होता है वह आपका तरल भाग होता है, यानी कह सकते हैं पानी की तरह क्या होता है, वह होता है। तो यह क्या है, एक महत्वपूर्ण क्या है, भाग है रक्त का, ठीक है। तो दोस्तों अब इसमें ना 90% क्या होते हैं, जल होते हैं। यह जो प्लाज्मा होता है इसमें आपको 90% क्या होते हैं, जल होते हैं। और दोस्तों 10% ना आपका प्रोटीन तथा कार्बोहाइड्रेट होते हैं। ये प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट होते क्या हैं दोस्तों? प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट ना यह आपका पोषक तत्व है। यह जो आपका है दोस्तों, यह क्या है, पोषक तत्व है। तो दोस्तों पोषक तत्व है तो हमारे जो पोषक तत्व होते हैं और भी होते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण, यह सब जो होते हैं ना पोषक तत्व होते हैं। और यह जो होते हैं दोस्तों आपको कहाँ से आते हैं, तो आपका ना भोजन समझ रहे हैं। तो दोस्तों जैसे ही हम भोजन खाते हैं तो भोजन से निकलते हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, ये सब भोजन में क्या होते हैं, पाए जाते हैं। तो पोषक यह जो है प्रोटीन और जो आपको कार्बोहाइड्रेट है ना, ये आपको क्या है, पोषक तत्व है, जो कि आपका जो प्लाज्मा होता है यानी तरल भाग जो होता है उसमें आपको 10% क्या होते हैं, पाए जाते हैं। क्लियर। अब हम समझते हैं आगे दोस्तों, इसमें प्लाज्मा जो होता है इसमें ना आपको एक प्रकार का प्रोटीन पाया जाता है। प्लाज्मा में एक प्रकार का प्रोटीन पाया जाता है जिसको बोलते हैं फाइब्रिनोजेन। क्लियर। फाइब्रिनोजेन हम उसको कहते हैं, जो एक प्रकार का क्या होता है, प्रोटीन पाया जाता है। और एक और प्रकार का दोस्तों प्रोटीन पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं प्रोथ्रोम्बिन। प्रोथ्रोम्बिन यह जो है दोस्तों कहाँ पाया जाता है, तो प्लाज्मा में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है, प्लाज्मा। तो दोस्तों क्या इतनी छोटी सी बात आपको आई। अब हम समझते हैं दोस्तों कि रुधिराणु जो होता है वह क्या होता है। तो क्या आपको प्लाज्मा समझ में आई? तो आप अगर लिखना चाहते हैं ना तो आप क्या कीजिएगा, वीडियो को रोक कर और स्क्रीनशॉट मार कर ना लिख लीजिएगा। तो हम आपको छोटा कर दे रहे हैं, आप चाहे तो लिख सकते हैं, ठीक है।
स्क्रीनशॉट मारिए और लिखिए। तो दोस्तों अब हम समझते हैं कि रुधिराणु जो होता है वह क्या होता है। दोस्तों रुधिराणु जो होता है हमारे रक्त में कितना होता है, फोर्टी प्रतिशत से लेकर फोर्टी फाइव प्रतिशत तक क्या होता है, यह होती है। <clears throat> तो कहाँ होती है दोस्तों, तो रक्त में होती है। तो क्या दोस्तों इतनी छोटी सी बात आई कि नहीं आई? तो रुधिराणु जो होती है वह कहाँ होती है, रक्त में होती है। लेकिन कितना प्रतिशत, तो 40 से लेकर 45, बेसिकली एनसीईआरटी में 40 लिखा होता है, तो आपको घबरानी नहीं है। तो अब हम चलिए समझाते हैं आपको कि रुधिराणु जो होता है ना वह क्या होता है। दोस्तों हम रुधिराणु को ना आपको देखिए, रुधिराणु को हम रक्त कणिकाएँ कहेंगे तो आपको उसमें भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि रुधिराणु को हम रक्त कणिकाएँ कहते हैं। क्लियर दोस्तों, रुधिराणु को ना हम रक्त कणिकाएँ कहते हैं। क्लियर। और इसके बाद, बाद दोस्तों उसको रुधिराणु तो कहते ही कहते हैं, और इसके बाद उसको रक्त कोशिका भी कहते हैं। तो अगर हम आपको कहेंगे कि रक्त कोशिका इतने होते हैं तो आप समझिएगा कि हम रुधिराणु के बात कर रहे हैं। क्या क्या बात कर रहे हैं, रुधिराणु के। तो दोस्तों इसको हम रक्त कणिकाएँ भी कह सकते हैं, रुधिराणु भी कह सकते हैं, और इसके बाद ना हम रक्त कोशिका भी कह सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों रक्त कोशिका भी कह सकते हैं, रुधिराणु भी कह सकते हैं, और रक्त कणिकाएँ भी कह सकते हैं। और इसके बाद ना दोस्तों इसको हम हमारा जो अथी ये जो रुधिराणु जो होता है, क्या आपको रुधिराणु समझ में आया कि हमारा जो रुधिराणु होता है वह रक्त कणिकाएँ होते हैं या, या आपको रक्त कोशिका होते हैं। क्लियर। और यह जो दोस्तों होते हैं ना, ये आपके तीन भागों में बटा होते हैं। रुधिराणु जो होते हैं यानी कह सकते हैं रक्त कोशिका जो होते हैं दोस्तों, वह तीन भागों में बटा होता है। कितने भागों में बटा होता है, तो तीन भागों में। तो पहला जो दोस्तों होता है वह आपका होता है क्या, आरबीसी। क्या आपको क्लियर यहाँ देखने को मिल रहा होगा, पहला जो होता है आरबीसी। तो आरबीसी को हमने वीडियो में बना दिया है, तो आप चाहे तो आरबीसी को लिख कर मंगा सकते हैं। दोस्तों डब्ल्यूबीसी आज हमको जाननी है ना, तो दोस्तों डब्ल्यूबीसी क्या है, तो आपको बस बतानी है कि डब्ल्यूबीसी जो है दोस्तों वह आपको रक्त कोशिका का क्या है, यह भाग है, यानी रुधिराणु का क्या है, यह भाग है। तो रक्त कोशिका का भाग है, तो दोस्तों रक्त कोशिका के जो भाग होते हैं तीन तीन होते हैं। तो एक तो आरबीसी होता है, डब्ल्यूबीसी होता है और प्लेटलेट्स होता है। तो आपको कई कोई अगर व्यक्ति पूछ देते हैं कि डब्ल्यूबीसी क्या है, तो आपको बतानी है पर से कि रक्त कोशिका का क्या है, वह भाग है। अभी हम डिटेल्स में उसको समझेंगे कि वह है क्या। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब हम आपको डिटेल्स में समझाते हैं कि डब्ल्यूबीसी आखिर है क्या। तो आपके सामने आ गई है डब्ल्यूबीसी लिखा हुआ, और चलिए अब हम आपको समझाते हैं।
तो दोस्तों अब इसको छोटा करते हैं और आपको समझाते हैं। डब्लू का मतलब होता है दोस्तों वाइट। क्या होता है? डब्लू का मतलब क्या होता है दोस्तों? वाइट। तो वाइट, चलिए डब्लू का मतलब वाइट होता है और बी का मतलब होता है ब्लड। क्या होता है? बी का मतलब होता है ब्लड और दोस्तों सी का मतलब होता है सेल, यानी कह सकते हैं कोशिका। तो श्वेत, इसको कह सकते हैं श्वेत रक्त यानी खून भी कह सकते हैं और इसको हम कोशिका या कणिकाएं कह सकते हैं। सेल यानी सेल यानी कोशिका, और इसको कार्पल्स भी बोल सकते हैं ताकि इसको कणिकाएं भी कह सकते हैं। तो दोस्तों श्वेत रक्त कोशिका, ठीक है दोस्तों, हम श्वेत रक्त क्या बोल सकते हैं, इसको कोशिका बोल सकते हैं। क्या डब्ल्यूबीसी को हम क्या बोल सकते हैं? श्वेत रक्त कोशिका, यानी श्वेत का मतलब उजाला और रक्त का मतलब खून होता है और कोशिका का मतलब क्या होता है? तो कोशिका एक जीव होती है, ठीक है, जो हमारे बॉडी के अंदर होती है। क्लियर दोस्तों? तो अब हम समझते हैं इसके बारे में और भी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। तो WBC ka fullform आपको पता हो गया होगा कि डब्ल्यू से होता है वाइट और बी से होता है ब्लड और सी से होता है सेल। तो चलिए अब आपको लिख देते हैं white blood cell, white white blood cell या कार्पल्स भी हम लिख सकते हैं। क्लियर? तो यह है आपकी फुल फॉर्म। तो चलिए अब हम आपको कुछ इसकी और भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त कराते हैं। दोस्तों आपके सामने जो लिखा हुआ दिख रहा होगा कि डब्ल्यूबीसी जो होता है, यानी कह सकते हैं white blood cell, white blood cell यानी श्वेत रक्त कोशिका जो होती है, उसका जो आकार होता है ना, अनियमित होता है। कह सकते हैं हमारा जो शरीर का आकार जो होता है क्या होता है, निश्चित होता है, लेकिन उसका जो जैसे आकार होता है ना अनियमित। नियमित और अनियमित समझने का एक सिंपल सा हम कह सकते हैं कि दोस्तों हम जो होते हैं एक नियमित आकृति के होते हैं, लेकिन क्या पेड़ पौधे नियमित आकृति के होते हैं? नहीं ना। तो पेड़ पौधा जो है क्या है, अनियमित है, और हम लोग जो हैं नियमित है। यानी कैसे? देखिए दोस्तों, हम लोग जो हैं ज़्यादा बढ़ते नहीं हैं, और बढ़ते भी हैं तो लगभग छः से साढ़े छः फीट तक, लेकिन पेड़ पौधे क्या उतना ही बढ़ते हैं? आप उसको जितना काटेगा वे उतना ही बढ़ते जाते हैं और कभी कभार नहीं भी बढ़ते हैं। तो उनका जो आकार होता है क्या होता है, अनियमित होता है। तो उसी प्रकार जो डब्ल्यूबीसी होता है यानी white blood cell, white blood cell जो होता है, कह सकते हैं श्वेत रक्त कोशिका जो होता है, उसका जो आकार होता है ना, उसका क्या होता है, अनियमित होता है। समझे? अब हम समझते हैं अगला, अगला जो है दोस्तों डब्ल्यूबीसी। आखिर जो डब्ल्यूबीसी है यानी श्वेत रक्त कोशिका का जो निर्माण होता है वह कहाँ होता है, तो अस्थि मज्जा में।
दोस्तों अब अस्थि मज्जा क्या होता है? तो अस्थि मज्जा ना दोस्तों, क्या आप दोस्तों हड्डी समझ रहे हैं? हड्डी ये है हड्डी दोस्तों, जैसे कोई चीज़ का हड्डी है तो हड्डी का जो दोस्तों खोखला जो पार्ट होता है ना, खोखले पार्ट को क्या बोलते हैं हम? अस्थि मज्जा। तो इसको हम आसानी से लिख सकते हैं अस्थि मज्जा। तो क्या आपको इतनी छोटी सी बात आई कि नहीं आई समझ में? तो दोस्तों हड्डी के खोखले पार्ट को क्या बोलते हैं? अस्थि मज्जा। ठीक है, तो अस्थि मज्जा आपको लगता है समझ में आ चुकी होगी। तो डब्ल्यूबीसी का अगर कोई कह दे सवाल कि डब्ल्यूबीसी का निर्माण होता है ना, कहाँ होता है, तो आपको बता देनी है अस्थि मज्जा। यानी अस्थि मज्जा किसको कहते हैं? जैसे मोटा हड्डी समझ रहे हैं, हड्डी के खोखले पार्ट को, हड्डी जो होता है उसके खोखले भाग को क्या बोलेंगे हम? अस्थि मज्जा। तो वहाँ क्या होता है? यह निर्माण होता है, वहाँ क्या होता है? वह बनता है। ठीक है, अगला देखिए दोस्तों, इसको ना हम श्वेत रक्त कोशिका कह सकते हैं। हाँ दोस्तों, क्यों कह सकते हैं? क्योंकि वाइट ब्लड सेल, वाइट का मतलब उजला यानी श्वेत, और रक्त का मतलब खून, और सी का मतलब कोशिका या कार्पल्स यानी कणिकाएं भी कह सकते हैं। तो दोस्तों श्वेत रक्त कोशिका भी इसको कह सकते हैं, तो आपको गड़बड़ानी नहीं है दोस्तों। और यह ना इसको हम श्वेत रक्त कणिकाएं भी कह सकते हैं। क्या इतनी छोटी सी बात आपको आई? इसको क्या कह सकते हैं? श्वेत रक्त कणिकाएं। क्लियर। अब हम समझते हैं यह जो होता है ना दोस्तों लाल नहीं होता है, इसका जो अथी जो जो इसका जो कलर होता है क्या लाल नहीं होता है, क्योंकि हमने आरबीसी जो बात की थी, आरबीसी जो बात किए थे दोस्तों वह ना होता था लाल, लेकिन यह लाल नहीं होता है। कैसा होता है? तो उजला होता है। ठीक है दोस्तों, और इसमें ना हीमोग्लोबिन नहीं होता है। हीमोग्लोबिन क्या, यानी हीमोग्लोबिन जो होता है दोस्तों वह रक्त को लाल करता है, लेकिन इसमें तो हीमोग्लोबिन होता ही नहीं है। क्लियर दोस्तों। और हम आगे देखिए क्या है दोस्तों, डब्ल्यूबीसी को ना हम ल्यूकोसाइट भी कहते हैं, ल्यूकोसाइट भी कहते हैं डब्ल्यूबीसी को। तो आज हमको समझना क्या था डब्ल्यूबीसी। तो दोस्तों और डब्ल्यूबीसी को और देखिए इसका इनकी जो संख्या होती है हमारे ब्लडों में वो कितनी होती है, यानी रुधिराणु में रक्त कोशिका की जो मात्रा होती है, कह सकते हैं रुधिराणु या रक्त कोशिका, उनकी जो संख्या होती है यानी डब्ल्यूबीसी की जो संख्या होती है वह दोस्तों थाउजेंड में होती है। <clears throat> थाउजेंड यानी हज़ार में क्या होती है, होती है। ठीक है दोस्तों, अब अगला जो होता है इसका यह ना दोस्तों रोगाणुओं से बचाती है। डब्ल्यूबीसी जो होती है वे आपको ना रोगाणु से बचाती है, कह सकते हैं रोगाणु जो रोग उत्पन्न करते हैं उनसे क्या करती है, बचाती है। तो दोस्तों अगर आपसे अगर कोई पूछ देते हैं कि डब्ल्यूबीसी आखिर है क्या, तो आपको बतानी है कि डब्ल्यूबीसी जो होता है वे आपको रक्त कोशिका यानी रक्त कणिकाएं या हम कह सकते हैं रुधिराणु का यह जो है भाग है।
यह क्या है, रुधिराणु का क्या है, भाग है, जिसको हम डब्ल्यूबीसी के नाम से जानते हैं। डब्ल्यू का मतलब होता है वाइट और बी का मतलब होता है ब्लड और सी का मतलब होता है सेल या कार्पल्स भी बोल सकते हैं सी का मतलब। तो और, और भी बताने कि डब्ल्यूबीसी जो होता है उसको हम रक्त कणिकाएँ भी कह सकते हैं, श्वेत रक्त कणिकाएँ, और यह लाल भी नहीं होता है और इसमें हीमोग्लोबिन नहीं होता है, इसको ल्यूकोसाइट भी कह सकते हैं और इनकी जो संख्या होती है थाउजेंड में होती है। तो अगर आपसे कोई पूछे तो आप ना जवाब दे दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो क्या इतनी छोटी सी बात आपको आई कि नहीं आई? अगर आ गई हो तो यार कमेंट ज़रूर करना। अब हम समझ लेते हैं इसका जो मुख्य कार्य है वह क्या है। तो दोस्तों इसका जो मुख्य कार्य होती है ना, कार्य कहने का मतलब समझ रहे हैं ना, इसका जो मुख्य कार्य होती है डब्ल्यूबीसी का यानी वाइट ब्लड सेल का, कह सकते हैं श्वेत रक्त कोशिका का जो मुख्य कार्य होती है दोस्तों, वे आपका होते हैं कि हमारे शरीर में जो प्रवेश करने वाले रोगाणु होते हैं ना, उसको यह क्या कर देती है, नष्ट कर देती है। जैसे ही दोस्तों हमारे शरीर जब कहीं कटता है तो उसमें जैसे ही रोगाणु अंदर प्रवेश करने लगते हैं तो वह क्या करती है, डब्ल्यूबीसी जो क्या करती है कि वह रक्त को ना, सॉरी उसमें जो रोगाणु आते हैं उसको नष्ट कर देती है। तो आपको डब्ल्यूबीसी अगर आपको समझ में आ गई हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और नहीं समझ में आया हो तो डिसलाइक भी कर देना। और दोस्तों डब्ल्यूबीसी आखिर होता क्या है आपको पता चल ही गया होगा कि डब्ल्यूबीसी जो होता है वे आपको रक्त कोशिका यानी कह सकते हैं रुधिराणु का क्या है, यह भाग है। क्या इतनी छोटी सी बात आपको आई कि नहीं आई? अगर आई हो तो चलिए दोस्तों वीडियो आज का यहीं पे समाप्त होता है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ मिल जाएगा और आप वहां से लिख लीजिएगा। तो चलिए वीडियो समाप्त हुआ।